हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Marine World में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Journalist कैसे बने और इससे जुड़ी सारी जानकारी मैं आप लोगों को आज की इस वीडियो में दूंगा। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पत्रकार यानी कि Journalist कैसे बने, इसके लिए क्या-क्या ज़रूरी योग्यताएं होती हैं, इसके लिए कोर्सेज़ कौन-कौन से हैं, साथ ही पत्रकारिता में कैरियर ऑप्शंस क्या-क्या हैं, इनकी सैलरी कितनी होती है, इससे संबंधित पूरी जानकारी हम आपको आज के इस वीडियो में देने वाले हैं। दोस्तों, अगर आप भी Journalist बनना चाहते हैं या journalism में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Journalist kya hai, Journalist कैसे बने, इससे संबंधित पूरी जानकारी हम आपको आज के इस वीडियो में देने वाले हैं, इसीलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, अगर आप भी पत्रकार बनने की सोच रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि पत्रकार का जीवन में कितना महत्वपूर्ण स्थान होता है। पत्रकार पूरे दुनिया भर में अलग-अलग माध्यमों से जुड़ा हुआ होता है, इसीलिए वे internet, social media, television, newspaper, radio group के साथ पूरी दुनिया में एक सूत्र में बंधे हुए होते हैं। दोस्तों, अगर आप भी एक अच्छे पत्रकार बनना चाहते हैं और इस क्षेत्र में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो आपको इसके लिए कड़ी मेहनत करनी होगी और इसके अलावा आपके पास एक पत्रकार में पाए जाने वाले सभी गुण भी होने चाहिए। यदि आपके पास साहस, निडरता, प्रतिभा, कौशल और सकारात्मक सोच और अच्छी तरीके से लिखने की क्षमता है और भाषा की अच्छी समझ है तो आप पत्रकार बन सकते हैं। तो आइए आगे जानते हैं कि पत्रकार क्या है, Journalist कैसे बने, इसके लिए कैरियर की क्या गुंजाइश है, कैरियर में आगे बढ़ने की क्या-क्या संभावनाएं हैं, इसके बारे में हम आपको डिटेल में बताते हैं। दोस्तों, अगर हम पत्रकार की बात करें तो Journalist को ही hindi में पत्रकार कहा जाता है। पत्रकार वो व्यक्ति होता है जो समाज में होने वाली अच्छी और बुरी घटनाओं से अवगत कराता है। इसके अलावा पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने का काम भी करता है। साथ ही पत्रकार को सरकार से सवाल जवाब करने का पूरा अधिकार होता है। तो चलिए आगे हम आपको पत्रकार से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों से आपको अवगत कराते हैं। दोस्तों, पत्रकार किसी भी समाज के लिए एक दर्पण के रूप में काम करता है, यानी कि एक मिरर के रूप में काम करता है। दोस्तों, लोगों को सरकार की नीतियों से अवगत कराना पत्रकार का ही काम होता है। दोस्तों, पत्रकार हम सभी को दुनिया से जोड़े रखता है, साथ ही पूरी दुनिया की खबरें देता है और पूरी दुनिया में होने वाली घटनाओं से अवगत कराता है। दुनिया भर में हो रहे आतंकवादी हमलों, बाढ़, तूफान आदि की न्यूज़ रिपोर्टिंग करके खबरों को सभी लोगों तक पहुंचाना एक पत्रकार का ही काम होता है।
दोस्तों, यदि आप एक पत्रकार यानी कि Journalist कैसे बने इसके बारे में जानना चाहते हैं तो आपको बता दें कि सबसे पहले आपको किसी भी स्ट्रीम से बारहवीं कक्षा पास करनी होगी, क्योंकि एक सफल पत्रकार बनने के लिए आपको एक साहसी, ईमानदार और कड़ी मेहनत करने वाला स्वाभिमानी व्यक्तित्व का आपको व्यक्ति बनना होगा। दोस्तों, अगर आप में पत्रकार बनने की क्षमता और काबिलियत है तो आपको किसी भी घटना की पूरी जानकारी एकत्रित करनी होगी और मीडिया के माध्यम से लोगों तक पहुंचानी होगी। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि इस क्षेत्र में पत्रकार के कई अंग होते हैं, जिसमें कैमरामैन, फोटोग्राफर, न्यूज़ रिपोर्टर आदि का योगदान होता है। इसीलिए वर्तमान समय में पत्रकार बनने के लिए कई डिग्री कोर्सेज, डिप्लोमा कोर्सेज और मास्टर कोर्सेज उपलब्ध हैं। यदि आप भी इनमें से कोई एक कोर्स करते हैं तो आप इस क्षेत्र में जा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आप लोगों को Journalist बनने के लिए क्या-क्या योग्यताएं होती हैं और कोर्सेज कौन-कौन से होते हैं इसके बारे में डिटेल में बता देता हूं। दोस्तों, आप Journalist बनने के लिए डिप्लोमा इन journalism का कोर्स कर सकते हैं। दोस्तों, डिप्लोमा इन journalism का कोर्स करने के लिए आपको पहले किसी भी मान्यता प्राप्त स्कूल से बारहवीं कक्षा पास करनी होगी। साथ ही आपको बारहवीं कक्षा में कम से कम पचास परसेंट मार्क्स लाने होंगे, तभी आप डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं। दोस्तों, अब मैं आप लोगों को डिप्लोमा इन journalism का कोर्स आप कौन-कौन से कोर्सेज कर सकते हैं इसके बारे में आपको बता देता हूं। दोस्तों, आप diploma in journalism and mass communication का कोर्स कर सकते हैं। आप डिप्लोमा इन journalism का कोर्स कर सकते हैं। आप डिप्लोमा इन वेब मीडिया और ऑनलाइन मीडिया का कोर्स कर सकते हैं। आप डिप्लोमा इन ब्रॉडकास्ट journalism का कोर्स कर सकते हैं। आप डिप्लोमा इन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का कोर्स कर सकते हैं या फिर आप डिप्लोमा इन प्रिंट मीडिया का भी कोर्स कर सकते हैं। दोस्तों, आप Journalist बनने के लिए journalism का बैचलर कोर्स भी कर सकते हैं। दोस्तों, बैचलर ऑफ journalism कोर्स करने के लिए आपको अंडर ग्रेजुएट कोर्स पूरा करना होता है, जिसके लिए आपको पहले किसी भी मान्यता प्राप्त स्कूल से बारहवीं कक्षा पास करनी होती है और बारहवीं कक्षा में कम से कम पचास परसेंट मार्क्स लाने होते हैं। दोस्तों, बात करें आप journalism में कौन-कौन से बैचलर कोर्सेज कर सकते हैं तो ये कोर्सेज हैं BA in mass communication, BSc in mass communication, BA in journalism, BSc in advertising and bachelor of journalism in journalism and mass communication, bachelor in broadcast journalism और बैचलर इन प्रिंट मीडिया। दोस्तों, आप Journalist बनने के लिए journalism में पीजी डिप्लोमा कोर्स भी कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आप डिप्लोमा में पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स करना चाहते हैं तो आपको किसी भी मान्यता प्राप्त कॉलेज या यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल करनी होगी और ग्रेजुएशन कम से कम पचास परसेंट मार्क्स के साथ पूरा करना होगा, तभी आप डिप्लोमा पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स में एडमिशन पा सकते हैं। दोस्तों, बात करें आप journalism में कौन-कौन से पीजी डिप्लोमा कोर्सेज कर सकते हैं तो ये कोर्सेज हैं PG diploma in mass communication, PG diploma in journalism, PG diploma in journalism and advertising, PG diploma in journalism and mass communication, PG diploma in broadcast journalism और PG diploma in print media, ये कोर्सेज आप कर सकते हैं। दोस्तों, आप Journalist बनने के लिए journalism में मास्टर डिग्री कोर्स भी कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आप journalism में मास्टर कोर्स करना चाहते हैं तो आपको पहले किसी भी मान्यता प्राप्त कॉलेज से ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल करनी होगी और इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम पास करनी होगी, तभी आप मास्टर कोर्स में एडमिशन ले पाएंगे। दोस्तों, बात करें आप journalism में कौन-कौन से मास्टर डिग्री कोर्सेज कर सकते हैं तो ये कोर्सेज हैं masters in mass communication, masters in journalism, masters in advertising and journalism, masters in journalism and mass communication, masters in print media और मास्टर्स इन ब्रॉडकास्ट journalism. ये कोर्सेज करके आप journalism में मास्टर कोर्स पूरा कर पाएंगे। दोस्तों, अब मैं आप लोगों को journalism कोर्स की फ़ीस के बारे में बता देता हूं। दोस्तों, पहले मैं आप लोगों को bachelor of arts in journalism course के बारे में बता देता हूं। ये कोर्स बारहवीं के बाद किया जा सकता है और ये कोर्स बहुत कम लागत में किया जा सकता है। इस कोर्स में journalism से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी आपको दी जाती है ताकि आप journalism में अपना कैरियर आसानी से बना सकें। दोस्तों, इस कोर्स को करने के लिए आप बारहवीं कक्षा कम से कम पचास परसेंट मार्क्स के साथ पूरा किए हुए होने चाहिए। इस कोर्स की ड्यूरेशन तीन साल की होती है और इस कोर्स की फ़ीस लगभग पच्चीस हज़ार रुपये सालाना होती है। दोस्तों, बात करें bachelor of science in journalism यानी कि BSc in journalism course की फ़ीस की, तो दोस्तों ये एक टेक्निकल डिग्री कोर्स है जो बारहवीं के बाद किया जा सकता है। यदि आप इस कोर्स को कर लेते हैं तो आप news news channel, print media, बड़ी कंपनीज़ में आप न्यूज़ रिपोर्टर की जॉब्स पा सकते हैं। इस कोर्स को करने के लिए आप बारहवीं कक्षा कम से कम पचास परसेंट मार्क्स के साथ पूरा किए हुए होने चाहिए और इस कोर्स की फ़ीस लगभग पचास हज़ार रुपये से लेकर डेढ़ लाख रुपये सालाना तक होती है और इस कोर्स की ड्यूरेशन तीन साल की होती है। दोस्तों, बात करें bachelor of journalism in mass communication course की फ़ीस की, तो दोस्तों bachelor of journalism in mass communication course विशेष रूप से journalism और अन्य सब्जेक्ट से रिलेटेड है। इस कोर्स में आपको फंडामेंटल से लेकर एडवांस journalism की जानकारी दी जाती है। इसके बाद आप बड़ी-बड़ी कंपनीज़ में आप news channel, print media, reporter, editor इत्यादि के तौर पर आप काम कर सकते हैं। दोस्तों, इस कोर्स के लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसके लिए आप मिनिमम बारहवीं कक्षा पास किए हुए होने चाहिए और बारहवीं कक्षा में कम से कम आपके पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए। इस कोर्स की ड्यूरेशन तीन साल की होती है और इस कोर्स की अनुमानित फ़ीस की बात करें तो ये पचास हज़ार रुपये से लेकर ढाई लाख रुपये सालाना तक हो सकती है। दोस्तों, यदि आप journalism में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो journalism में कैरियर बनाने के आपके पास चार ऑप्शंस मौजूद होते हैं। आप प्रिंट मीडिया में, प्रिंट journalism में आप कैरियर बना सकते हैं, आप इलेक्ट्रॉनिक journalism में कैरियर बना सकते हैं, वेब journalism में आप कैरियर बना सकते हैं, या फिर आप journalism in mass communication के क्षेत्र में आप कम्युनि आप कैरियर बना सकते हैं। दोस्तों, यदि हम प्रिंट journalism की बात करें तो ये भारत का सबसे पुराना सेक्टर है, जिसमें प्रिंटेड न्यूज़पेपर, मैगजीन्स आदि से संबंधित कार्य किए जाते हैं। दोस्तों, बात करें इलेक्ट्रॉनिक journalism की तो इलेक्ट्रॉनिक journalism ये ऑडियो, वीडियो, टीवी, रेडियो के माध्यम से डेवलप्ड है। इसीलिए टीवी, सैटेलाइट्स, केबल सर्विसेज और नई तकनीक के माध्यम से journalism का ये सबसे बड़ा मंच बन गया है। दोस्तों, बात करें वेब journalism की तो journalism के इस मंच ने रीडर्स को रिएक्शन करने की छूट प्रदान की है, यानी कि आप समाचार निर्माता से आप सीधे सवाल पूछ सकते हैं। दोस्तों, बात करें journalism in public relation और मास कम्युनिकेशन की तो दोस्तों ये क्षेत्र journalism का थोड़ा अलग है। इसमें स्टडी के दौरान भी आपको journalism के बारे में सिखाया जाता है और पब्लिक रिलेशन किसी व्यक्ति या ऑर्गेनाइजेशन की छवि को लोगों की नज़र में पॉजिटिव रूप से पेश करना होता है, यानी कि सकारात्मक रूप से पेश करना होता है। इसे करने के बाद आप public relation, business house, political personalities, celebrities और कई अन्य इंस्टीट्यूट्स के लिए आप काम कर सकते हैं। दोस्तों, बात करें देश भर के टॉप कॉलेजेस की जहां से आप journalism का कोर्स कर सकते हैं तो ये कॉलेजेस हैं Indian Institute of Mass Communication, Indian Vidya Bhavan Delhi, Symbiosis Institute of Mass Communication Pune, IZOMS Institute of Mass Communication Delhi, Jagran Institute of Mass Communication Delhi, Chetna School of Communication Kerala, NRAI Institute of Mass Communication Delhi, Makhanlal Chaturvedi University Bhopal, Whistling Woods Internship College Mumbai, MJP Rohilkhand University Bareilly और छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी कानपुर। दोस्तों, इसके अलावा भी देश भर में कई सारे प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं जहां से आप journalism का कोर्स करके एक बेहतर भविष्य का निर्माण कर सकते हैं। दोस्तों, अब मैं आप लोगों को बता देता हूं कि एक अच्छा Journalist बनने के लिए आप में कौन-कौन से गुण होने चाहिए। दोस्तों, एक अच्छा Journalist बनने के लिए आपके लैंग्वेज पर कमांड होनी चाहिए, यानी कि आपको भाषा का ज्ञान होना चाहिए, आपकी राइटिंग स्किल अच्छी होनी चाहिए, आपको न्यूज़ को परखने की क्षमता होनी चाहिए और आपका करंट अफेयर्स अच्छा होना चाहिए, आपको न्यूज़ के बारे में आपको मालूम होना चाहिए, यानी कि आप न्यूज़ के बारे में अवेयर होने चाहिए, आपको न्यूज़ को तोड़ना और जोड़ना आना चाहिए, आपके कंप्यूटर, आपको कंप्यूटर का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, आप, आप विपरीत परिस्थितियों में भी काम करने के में सक्षम होने चाहिए और एक अच्छा Journalist बनने के लिए आप करेजियस और ऑनेस्ट होने चाहिए, यानी कि आप साहसी और ईमानदार होने चाहिए, तभी आप एक अच्छे Journalist बन पाएंगे।
दोस्तों, यदि हम एक Journalist की मंथली सैलरी के बारे में बात करें तो इनकी सैलरी अलग-अलग क्षेत्रों और कार्यों के अनुसार अलग-अलग होती है। यदि हम एक अनुमान के तौर पर Journalist की सैलरी के बारे में बात करें तो इनकी शुरुआती सैलरी बीस हज़ार रुपये के आसपास होती है। और इसके अलावा अगर आप आज तक जी न्यूज़ जैसी बड़ी कंपनीज में काम करते हैं तो आप इससे कहीं अधिक सैलरी पा सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि Journalist कैसे बने और इसके बारे में मैंने आप लोगों को आज के इस वीडियो में डिटेल से बताया है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने फ्रेंड के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।